पेट में बनने वाली भयंकर से भयंकर गैस दोस्तों, पाँच मिनट में आराम कैसे पाएं, आज मैं उसके लिए आपको नुस्खा बता रही हूँ। जिनको भी पेट में अचानक से गैस बन जाती है कई बार, तो उसके कारण आपके पेट में भी दर्द होने लगता है, पेट गुम हो जाता है और कई बार ये दर्द जो है हमारी चेस्ट तक चल के आ जाता है दोस्तों, तो हमें वैसे भी डर लगने लगता है और ये गैस बहुत ज़्यादा परेशान कर लेती है। अगर किसी को गैस के कारण ये समस्या हो रही है ना, तो आप ये नुस्खा आजमा कर तुरंत पाँच मिनट में अपने पेट की गैस से राहत पा सकते हो। कई बार खाने में हमें कुछ भी ऐसा आ जाता है कि उससे हमारे पेट में बहुत जल्दी से गैस बनने लगती है दोस्तों, और गैस जो है इतना ज़्यादा परेशान कर लेती है, कहीं पेट दुखता है, कहीं चेस्ट में दर्द होता है, पेट फूल जाता है और अचानक से हम परेशान हो जाते हैं दोस्तों। तो अगर आपको ऐसी समस्या हो रही है तो आप ये नुस्खा तुरंत आजमाएं और गैस की समस्या से तुरंत छुटकारा पा लें। इस वीडियो में मैं आपको गैस को तुरंत जड़ से ठीक करने के लिए दो नुस्खे बता रही हूँ। कौन सा भी एक नुस्खा आजमाना आपको तुरंत फायदा लगेगा। नुस्खा इस तरह का रहेगा कि इसको बनाने में आपको 10-15 सेकेंड का टाइम लगता है और इससे आपको तुरंत छुटकारा मिलता है दोस्तों गैस से, चाहे आपके चेस्ट में दर्द हो रहा हो या पेट में दर्द हो रहा हो गैस के कारण। अगर दूसरा कोई कारण है तो आप अपने डॉक्टर की राय जरूर ले लें। नुस्खे के लिए हम यहाँ पे दो चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, एक तो लहसुन है दोस्तों और दूसरा आपको मैं दिखा देती हूँ हमने ये क्या लिया है। तवा लिया, तवे के ऊपर हमने थोड़ा सा शुद्ध देसी घी डाला है और घी के अंदर हमें डालना है यहाँ पे चार पांच चुटकी हींग। हींग को पाउडर बनाकर फिर डालना, या फिर घर में हींग का पाउडर रखा है तो आप चौथाई चम्मच जो है हींग का पाउडर यहाँ पे डाल लेना। हींग को अच्छे से शुद्ध घी के अंदर, चीजें आपकी अच्छी होनी चाहिए, प्योर होनी चाहिए, तभी आपको तुरंत फायदा मिलता है। इसको थोड़ा सा पका लेना है। जब लगेगा हल्का सा ब्राउनिश सा कलर इसके अंदर आ गया है तो इसको आप एक अलग से बर्तन में निकाल लेना। इसमें मुश्किल से पाँच सात सेकंड का टाइम लगता है बनने के लिए। अगली चीज जो यहाँ पे आप देख रहे हैं वो है हमारे पास अदरक दोस्तों। ये हम हींग वाले नुस्खे में जो है यहाँ पे ऐड करेंगे। अगर आपके पास अदरक है, अदरक का रस निकाल सकते हो तो आप एक दो चम्मच अदरक का रस निकाल लें। अगर अदरक का रस नहीं निकालना है आपको तो आपके घर में यहाँ पे ड्राई जिंजर पाउडर रखा होगा, सौंठ पाउडर रखा होगा, तो आप इसके अंदर सौंठ पाउडर का इस्तेमाल कर ले। जो अदरक से सुखाकर बनाया जाता है वही सौंठ पाउडर बोला जाता है दोस्तों। तो आपको इसके अंदर तीन चार चुटकी, बहुत ज़्यादा नहीं, तीन चार चुटकी जो है इसमें आपको अदरक का पाउडर डाल लेना है।
तीन चार चुटकी इसलिए कि एक बार में आपको दो चुटकी सौंठ पाउडर ही खाना है, इसलिए आप इसमें चार चुटकी डाल लेना तो ये नुस्खा दो बार आप ले पाएंगे और आपको तुरंत फायदा भी मिल जाएगा। दो बार इसलिए कि आपकी ये समस्या जल्दी से दोबारा ना हो, जड़ से ठीक हो, इसलिए आपको बता रही हूँ। फायदा तो आपको एक खुराक में ही मिल जाएगा। अगली जो चीज है हमारे पास दोस्तों, वो है यहाँ पे जो नमक होता है ना, सेंधा नमक। आपको सेंधा नमक लेना है। सेंधा नमक कितना? सिर्फ दो चुटकी, दो खुराक के लिए दो चुटकी। सौंठ पाउडर दो खुराक के लिए चार चुटकी, बस। हींग जैसे आपको चार चुटकी लेना है। इसी तरीके से ये नुस्खा आपको बनाना है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना। जो हमने हींग पका कर ली थी ना, हींग के अंदर हमने इतना घी डाला था कि आप ये देख रहे हैं ना, यहाँ पे सारी चीजें ऐड करने के बाद में एकदम गाढ़ा सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाता है। पेस्ट कितना है ये टोटल मिलाएंगे तो पूरा एक चम्मच पेस्ट नहीं है, एक चम्मच से कम ही है और इतना ही होना चाहिए। एक बार में आपको ये समझिए कि चौथाई चम्मच के जितना ही पेस्ट यहाँ पे लेना है। बस जस्ट इसका यहाँ पे आप आधा कर लेना। और ये जो है मैंने बताया चौथाई चम्मच के जितना होगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है तो कोई बात नहीं। इसको आपको खा लेना है और ऊपर से आप एक गिलास पानी पी लेना, गुनगुना पानी। तुरंत फायदा लगेगा गैस में। अगर आपको गैस की समस्या है तो तुरंत ही फायदा नजर आ जाएगा। अगली जो चीज आप यहाँ पे देख रहे हैं लहसुन दोस्तों, लहसुन सभी के घरों में आसानी से मिल जाता है, लेकिन जो लहसुन का सेवन या लहसुन नहीं खाते हैं ना, उनके लिए मैंने पहले वाला नुस्खा बताया है। और जो लहसुन खा सकते हैं उनको गैस की समस्या में लहसुन ले लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये मोटी मोटी कलियां हैं लहसुन की, तो आपको जो है एक लहसुन काफी रहेगा एक बार में। आप क्या करना, इस लहसुन को थोड़ा सा गैस के ऊपर हल्का सा सेक लेना, चिमटे से पकड़ के और छिलके समेत सेक लेना और बाद में उसका छिलका हटा देना, तो उससे इसका जो तीखापन होता है ना वो हल्का सा कम हो जाता है। वैसे आप लहसुन को कच्चा खा सकते हो, नुकसान नहीं करता है, ये फायदा करता है, लेकिन इसका तीखापन कम करने के लिए आप इसे हल्का सा सेक भी सकते हैं, तो भी आपको ये फायदा करेगा। अगर आप सेकना नहीं चाहते हैं, इसे कच्चा ही खाना चाहते हैं, तो इस लहसुन को जिनको बहुत ज़्यादा गैस की समस्या अचानक से हो जाती है ना, उनके लिए ये नुस्खा है दोस्तों। तुरंत राहत पाने के लिए आप देखेंगे पाँच मिनट में फ़ायदा लग जाता है इससे, जिनको गैस के कारण होता है। अन्य कोई कारण होता है तो आपको डॉक्टर की राय जो है ले लेनी चाहिए, बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए इस तरह की समस्या में। एक लहसुन लेकर चबाकर खा लेना अच्छे से, चबाने के बाद में ऊपर से आप गुनगुना एक गिलास पानी पी लेना। अगर आपको लहसुन को चबाना नहीं है क्योंकि इससे मुंह में स्मेल हो जाती है, अगर आप चाहते हैं नहीं चबाएं तो आप इसे टेबलेट के जैसे ले सकते हैं, लेकिन चबाकर आप खाते हैं ना, बहुत ज़्यादा गैस की समस्या है जिनको, तो तुरंत फ़ायदा मिलेगा। टेबलेट के जैसे आप इसे लेंगे, सीधा ही निगलेंगे पानी के साथ में छोटे टुकड़े करके, तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा फ़ायदा होने में, वो अंदर जाके अपना वर्क करेगा। अगर चबाकर खा लेते हैं ना तो तुरंत फ़ायदा लगेगा। ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी आपको पीना है। गुनगुना पानी जो है आपको दोनों ही नुस्खों के साथ में लेना है। जैसे मैंने पहले हींग वाला बताया आपको, ये अगर आप खा रहे हैं तो आप ये खाने के बाद में ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी जरूर पी लें। लहसुन वाला ले रहे हैं तो भी आपको गुनगुना पानी पीना है। और इसके बाद में आधे एक घंटे तक आप कुछ भी ना खाएं। अगर आपको पानी पीना हो तो पानी आप गुनगुना ले सकते हो। गैस की समस्या बहुत सारे कारणों से हो जाती है दोस्तों। कई बार क्या होता है, हम कुछ ऐसी चीज़ खा लेते हैं जो हमें सूट नहीं होती है, उसके कारण जो है गैस की समस्या हो जाती है। कई बार हम ज़्यादा तली हुई चीज़ें खा लेते हैं, तीखी चीज़ें खा लेते हैं, तो उसके कारण गैस की समस्या हो जाती है। और कई बार क्या होता है, हम तली हुई या तीखी चीज़ें तो खाते हैं, लेकिन उसके ऊपर से हम दूध वगैरह भी ले लेते हैं। जैसे कई चीज़ों के ऊपर दूध हमें नहीं लेना चाहिए और हम ले लेते हैं जाने अनजाने, तो उससे भी गैस की समस्या हो जाती है। इस तरह की समस्या है तो आप ये नुस्खे आजमा कर तुरंत राहत पा सकते हो। अगर आपको लगता है गैस की समस्या, आपने ऐसा कुछ भी खाया पिया नहीं है और अचानक से ये समस्या हो रही है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर की राय जाकर लेनी चाहिए। अगर आपको मेरे नुस्खे पसंद आते हैं दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो और शेयर किया करो। आपके लाइक करने से, शेयर करने से आपका कुछ भी नहीं जाता है, लेकिन हमें भी मोटिवेशन मिलता है और उन सभी को भी नुस्खे से जो है ना बहुत ज़्यादा फायदा होता है दोस्तों, जो आपका शेयर किया हुआ नुस्खा देखकर आजमाते हैं और उन्हें फायदा मिलता है, तो वो भी आपको बहुत ज़्यादा दुआएं देते हैं, आशीर्वाद देते हैं। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।